बिहार के शिक्षा मंतरी लगतार सुर्खियों में बने रहते हैं। कभी वो कुछ बिवादित बयान बाजी कर देते हैं तो कभी गलत पोश्ट डालने को लेकर लोगों द्वारा सोचल मीडिया पट्रोल किया जाता है। इसके बाद अब एक और नया मामला सामने आया है। दरसल शिक्षा मंतरी चंदर शेखर बिहार सरकार में कहने को तो प्रोफेसर है। लेकिन वो पिछले 15 साल बिना कॉलेज गए वेतन उठा रहे है। रामलखन सिंग यादो कॉलेज के प्रानी विज्ञान बिभार के सहायक प्रध्यापक है। इस कॉलेज में वियाथ ऑक्टूबर 1985 से कारेरत है और उन्हें मार्च 2026 में सेवान निर्वित होना है। इसलिहाजा अभी भी वो कॉलेज में प्रोफेसर के पोश्ट पर बने कॉलेज के जो लौजी डिपार्टमेंट के असिस्टिन प्रोफेसर है पिछले 15 वर्सों से विधायक बनने के बाद कॉलेज में आना जाना कम हो गया है। 15 साल पहले कॉलेज में डॉक्टर चंदर शेखर क्लास भी लेते थे और शात्र शात्राओं को पठन-पाथन भी करा लेकिन वर्तमान के 15 वर्सों में ना तो उनका उपस्तिती पंजी में नाम दर्ज होडा है और ना ही उनकी हाजरी बन पा रही है। मालूम हो कि चंदर शेखर 2010 से मधिपूरा के सदर विधायक है। वर्तमान में वो राज्य सरकार के शिक्षा मंत्री है। इससे पहले वो आ चाते चलेगी चंदर शेखर को सरकार के निर्देश अनुसार वेतन भुगतान किया जा रहा है। प्रचार ने बताया कि पिछले 15 वर्सों से उनकी हाजरी नहीं बन रही है। फिर भी सरकार के फंड से उन्हें वेतन का भुगतान किया जा रहा है। वेतन भुगतान करना विभागी आदेश है वैसे फैसिलिटी का लाव विधाई की छेतर से ले ही रहे है और आर्थिक लाव प्रोफेसर के पद से उठा रहे है जानकारों की माने तो ये बिल्कुल गलत है प्रोफेसर चंदर शेखर शिक्छा मंतरी के पद पर रहते हुए वेतन नहीं ले सकते विध एड्रो विध विडियो ल गलत पूलत है झाल विद्वल चंद गिखर जानने ये विडियो प्रेश चंद का लाव रहे है तो विधाटी है, टूब है तो लोग प्रोफेसर प्रोफेसर बीत, के वाईड चाहिसका आचिंवाटीराइज